भारत के न्यायिक इतिहास में ये पहली बार हुआ था कि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने के मात्र 3 दिन के अंदर ही उस पर मुकदमा चला, उसे सजा भी सुना दी गई। नमस्कार, मैं हूं Raj Suryavanshi. आज सुनाऊंगा मैं आपको 1971 की वो घटना जब तत्कालीन प्रधानमंत्री indera gandhi की आवाज़ निकालकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से 60 लाख रुपए की ठगी कर ली। सन 1971, तारीख थी 24 मई। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की संसद मार्ग वाली ब्रांच पर करीब 12 बजे चीफ कैशियर वेद प्रकाश malhotra की टेबल पर रखे फ़ोन की घंटी बजी। malhotra ने फ़ोन उठाया। फ़ोन करने वाले ने अपना परिचय देते हुए बताया कि वो प्रधानमंत्री कार्यालय से प्रधानमंत्री का प्रधान सचिव PN Haksar बोल रहा है। प्रधानमंत्री को बांग्लादेश में गुप्त अभियान के लिए 60 लाख रुपए चाहिए और उसने malhotra को निर्देश देते हुए कहा कि वो बैंक से 60 लाख रुपए निकाले और संसद मार्ग पर ही bible bhavan के पास खड़े एक व्यक्ति को पकड़ा दें और ये सारी रकम 100 के नोटों में होनी चाहिए। malhotra ये सब सुनकर कुछ परेशान हो गए। तभी फ़ोन करने वाले शख्स ने कहा कि लीजिए, प्रधानमंत्री जी बात करेंगी। और कुछ ही सेकंड बाद एक महिला फ़ोन पर थी। उसने malhotra से कहा कि आप खुद पैसा लेकर bible bhavan आइए, वहां आपको एक व्यक्ति मिलेगा, वो एक कोड बताएगा, बांग्लादेश का बाबू। जवाब में आपको उसको कहना है बार एट लो। इसके बाद आप ये रकम उसके हवाले कर देना और मामले को पूरी तरह से गुप्त रखना। ये कहने के बाद प्रधानमंत्री के नाम से फ़ोन करने वाली महिला ने malhotra को thank you कहा और फ़ोन काट दिया। इसके बाद malhotra तुरंत एक्शन में आए और उन्होंने अपने उप मुख्य कैशियर राम प्रकाश बत्रा को कहा कि 60 लाख रुपए एक कैश बॉक्स में रख दें। बत्रा 12:30 बजे स्ट्रोंग रूम से 60 लाख रुपए कैश एक ट्रंक बॉक्स में रख लाए। Deputy head cashier Rohel Singh ने रजिस्टर में हुए इस पैसे की एंट्री पर साइन किए और पेमेंट वाउचर भी बनाया, जिस पर malhotra ने भी अपने साइन किए। उसके बाद पैसे के उस ट्रंक को बैंक की ही गाड़ी DLA 760 में रखवा malhotra खुद गाड़ी चलाकर bible bhavan पहुंच गए। गाड़ी रुकने के बाद एक 6 फीट का आदमी उनके पास आया और उसने कोड बताया। कोड बताने के बाद वो व्यक्ति बैंक की ही कार में malhotra के साथ बैठ गया और कार को सरदार पटेल मार्ग और पंचशील के जंक्शन के टैक्सी स्टैंड पर ले जाने को कहा। malhotra ने वैसा ही किया जैसा उनको कहा गया।
टैक्सी स्टैंड से एक टैक्सी कर वो व्यक्ति पैसे से भरा ट्रंक लेकर चला गया। साथ ही malhotra से कहा कि वो पैसे की रिसीविंग प्रधानमंत्री के घर से ले लें। malhotra indira gandhi के निवास पर गए। उन्हें पता चला कि वो संसद भवन में हैं। वो तुरंत संसद भवन पहुंचे। वहां उनकी मुलाकात indira gandhi से तो नहीं हुई, लेकिन प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव परमेश्वर नारायण हक्सर उनसे मिले। malhotra ने सारी बात हक्सर को बताई। हक्सर ये बात सुनकर परेशान हो गए। उन्होंने malhotra से कहा कि आपके साथ ठगी हो गई है। प्रधानमंत्री कार्यालय से हमने इस प्रकार का कोई भी फोन आपको नहीं किया, आप तुरंत पुलिस को इसकी सूचना दें। खबर मिलते ही पुलिस तुरंत हरकत में आई, क्योंकि मामला बहुत बड़ा और संगीन था। करीब रात को 9:45 बजे पुलिस ने एक व्यक्ति को दिल्ली गेट पारसी धर्मशाला के पास से गिरफ्तार किया और डिफेंस कॉलोनी के उसके एक दोस्त के घर A277 से 59,95,000 रुपए बरामद भी कर लिए। इस पूरे अभियान को ऑपरेशन तूफान का नाम दिया गया और उसी दिन आधी रात को पुलिस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि सारा मामला हल कर लिया गया है। पुलिस ने पत्रकारों को बताया, ठगी करने वाला व्यक्ति रुस्तम nagarwala है, जो भारतीय सेना में कैप्टन था और बाद में भारत की कई खुफिया विभागों में काम कर चुका है। यह जानकर सरकार और विपक्ष में हड़कंप मच गया। उस समय संसद का सत्र चल रहा था। इंद्र malhotra अपनी किताब indira Gandhi and political biography में लिखते हैं, जैसे कि उम्मीद थी, संसद भवन में जमकर इस पर हंगामा हुआ। इस डकैती में कुछ ऐसे सवाल थे जिनके जवाब सामने नहीं आ रहे थे। मसलन, क्या इससे पहले भी प्रधानमंत्री ने malhotra से कभी बात की थी? अगर नहीं तो उसने indira gandhi की आवाज़ कैसे पहचानी? क्या बैंक का कैशियर जुबानी आदेश पर बैंक से इतनी बड़ी रकम निकाल सकता था? और सबसे बड़ी बात, आखिर ये पैसा था किसका? भारत के न्यायिक इतिहास में ये पहली बार हुआ था कि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किए जाने के 3 दिन के अंदर मुकदमा चला, उसे सजा भी सुना दी गई। रुस्तम nagarwala को 4 साल की कारावास के साथ 1000 रुपये का जुर्माना भी हुआ। लेकिन इस घटना की तह तक कोई नहीं पहुंचा। nagarwala ने भी कोर्ट में अपना जुर्म कबूल कर लिया और उसने कहा कि बांग्लादेश के अभियान के नाम पर उसने malhotra को बेवकूफ़ बनाया।
लेकिन इस केस में नया मोड़ तब आया जब nagarwala 4 महीने बाद अपने बयान से पलट गया और उसने अक्टूबर में इस फैसले के खिलाफ ऊंची अदालत में अपील कर दी। लेकिन अक्टूबर 28 को अदालत ने इसकी मांग ठुकरा दी। 20 नवंबर को इस केस की तफ्तीश करने वाले एएसपी डीके कश्यप की एक सड़क दुर्घटना में मौत हो गई जब वो अपने हनीमून पर जा रहे थे। एएसपी की मौत के 3 महीने बाद ही अचानक nagarwala की 51 वर्ष की उम्र में मौत हो गई। मौत का कारण दिल का दौरा पड़ना बताया गया। इस ठगी के बाद malhotra को बैंक की नौकरी से निकाल दिया गया, लेकिन 10 साल बाद indira gandhi ने malhotra को मारुति कार कंपनी का चीफ अकाउंट ऑफिसर बना दिया। nagarwala की मौत के साथ ही ये सवाल उसी के साथ दफन हो गए। इस पूरे प्रकरण में indera gandhi की पूरी देश में बहुत बदनामी हुई। ये 60 लाख की ठगी अनसुलझी रह गई। कुछ सवालों के जवाब आज भी ज्यों के त्यों खड़े हैं। मसलन indira gandhi की आवाज़ निकालने वाली महिला कौन थी? malhotra ने महज एक प्रधानमंत्री कार्यालय के फोन के चलते इतनी बड़ी रकम कैसे निकाली? ये रकम आखिर थी किसकी और ये अकाउंट किसका था? कहीं nagarwala rajniti का शिकार तो नहीं हुआ था? आपको मेरा यह एपिसोड कैसा लगा मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं और साथ ही चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मेरे अगले एपिसोड तक के लिए जय हिंद, जय भारत।